we have been defined one relation r in the interval 0 to pi by 2 तो यहां पर जो भी इंपुट होंगे वो इसी इंडावल होंगे y x is related to y is statement का मतलब है x is related to y if and only if c square x minus tan square y is equal to 1 तो x और y दूसर से related under relation r में तभी में होंगे जब यह condition fulfill होगी जो आप tan square y को त्रांस्पोस करेंगे we are getting c square x equal to 1 plus tan square y और यह trigonometry में आपको बता होता है कि 1 plus tan square y c square y अब जिस given interval की बात हो रही है 0 से pi by 2 इसमें अगर आप c square x का graph बना के देखे हैं इसा कुछ होता है 0 से pi by 2 के बीच इस graph is continuously increasing तो यह आपका c square x क्या हुआ हुआ है इस one one function in the interval 0 से जिसमें यह रिलेशन डिफाइंड और किसी भी one one function के लिए f of x equal to f of y will imply x equal to y to seek square x equal to seek square y will also imply x equal to 1 इसका मतलब xy related तभी होगा जब वो उसके एक्वल होगा तो रिफ्लेक्सिपली यही तो होता है कि every element must be related to each other is x related to x अंडर लेसना यस विकाउस एक्स इस एक्वल टो एक्स then is it symmetric symmetric के लिए हम लोग क्या करते हैं कि let x comma y belongs to r यह फिर a comma b जो भी आप ले में सहें belongs to r अब यहां पर क्या गिवन है कि x y से लेटिट तभी होगा जब x equal to y होगा तो एक्स इक्वल टो बी हो गया और और अफ्कोर्स भी इक्वल टो यह हो जाएगा वहां से वी कॉमा ए अलसो बिलॉंस लॉंस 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 तो यह सट इस से मैंट्रिक और सो ट्रांजिटि यहां से आपके पास क्या हो जाएगा कि a is equal to b and b is equal to c तो यह तीनों ही आपसे बराबर हो जाएगे तो यहां से आपका सिखते हैं कि for all a b and b c a c also belongs to r एंस इस इस ट्रांजिट युज यह एस इस प्रांजिट और कोई भी रिलेशिंघिव इन तीनों ही प्रापटि को सब्सक्राइब करता है रिफ्लेक्स सिमेंट्रिक और ट्रांजिट वो क्या होचापता है एक्वालां से अंड़ेसिन होता है तो आंसर एस औप्शन